Hello everyone, I welcome you in this video. हम लोग सॉल्व कर रहे थे brain teasers linear equations in one variable chapter seven. ये वीडियो पार्ट थ्री है, इसमें हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर टू। इसके पहले वीडियो पार्ट वन और पार्ट टू में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर वन ए और वन बी को सॉल्व कर लिया था। वो वीडियो अगर आप नहीं देखे तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, वहाँ से भी आपको लिंक मिल जाएगा, आप चेक कर सकते हैं। आइए हम लोग देखेंगे फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया है। क्वेश्चन नंबर टू में कहा जाता है हम लोगों को solve the following equations. Okay, solve करने के लिए कहा गया है, इसका मतलब क्या है कि x का वैल्यू फाइंड आउट करना है हम लोगों को। ओके, तो x का वैल्यू हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे, देखिए हम लोग यहाँ पे ना सिंपली एल सी एम ले लेंगे। ओके, तो यहाँ पे one two three four four terms हैं और ये देखिए वन टू थ्री, ये तीनों में अपना क्या है वेरिएबल है, तो वेरिएबल है तो हम लोग एल सी एम ले लेते हैं। तो क्या क्या है हमारे पास, देखिए यहाँ पे है टू थ्री और फोर। ओके, इसका अगर एल सी एम लेते हैं तो क्या आता है, टू से पहले हम लोग चलाएंगे तो टू से चलाएं तो टू तो डिवाइड हो गया, थ्री नहीं डिवाइड हुआ छोड़ दीजिए, और टू से फोर डिवाइड हो गया तो टू टाइम से फिर टू से ले लिए तो ये थ्री नहीं डिवाइड हो गया, ये हो गया। फिर हम लोग थ्री से डिवाइड किए तो वन वन और वन, इसको मल्टीप्लाई कर लेंगे तो टू टू जा फोर, फोर थ्री जा क्या हो गया अपना ट्वेल्व। ओके, टू टू जा फोर और फोर थ्री जा twelve, twelve is the L C M, हम लोग लिखेंगे एल सी एम। इसके बाद टू से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व को तो कितना आएगा सिक्स, सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा सिक्स एक्स। फिर बीच में प्लस साइन है, प्लस साइन देंगे। थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा अपना यहाँ पे फोर, फोर को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा फोर एक्स। ओके, और माइनस साइन देंगे चूँकि माइनस है यहाँ पे, फोर से ट्वेल्व को डिवाइड किए थ्री, थ्री को एक्स से मल्टीप्लाई किए क्या हो गया मेरा three x. Okay, right side अभी कुछ बदलाव नहीं होगा, राइट साइड नो चेंज अभी रहने दीजिए। अब नेक्स्ट हम लोग देखिए यहाँ पे क्या करेंगे ना, ये सिक्स एक्स और ये फोर एक्स अपना प्लस में है तो दोनों ऐड होके क्या हो जाएगा अपना टेन एक्स। ओके, और ये माइनस में थ्री एक्स अभी रहेगा। और नेक्स्ट स्टेप में देखिए हम लोग क्या कर लेते हैं, राइट साइड अभी कोई चेंज नहीं होगा, गौर कीजिएगा। टेन एक्स में थ्री एक्स चला गया तो क्या अपना बच गया सेवन एक्स और ये नीचे ट्वेल्व और ये सेवन। अब यहाँ पे हम नीचे वन पुट कर लेते हैं और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे ना क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। ओके, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं तो ये देखिए हम लोग यहाँ पे इस तरह से मल्टीप्लिकेशन करेंगे। हाँ, तो पहला स्टेप हम लोग क्या लिखेंगे यहाँ पे सेवन एक्स इंटू वन और इक्वल टू साइन देंगे। इसके बाद क्या लिखेंगे ट्वेल्व इंटू सेवन। ओके, ये दूसरा बार हम लोग इधर से मल्टीप्लाई किए। और अब अगला देखिए क्या हो जाता है, सेवन एक्स और वन मल्टीप्लाई होके अपना क्या हो जाएगा सेवन एक्स और सेवन और ये ट्वेल्व अपना मल्टीप्लाई हुआ क्या हो जाएगा एट्टी फोर। तो इसका मतलब ये हो रहा है ना कि x का वैल्यू क्या आ गया अपना, x का वैल्यू आ जाएगा अपना eighty four divide by seven. तो अब हम सेवन से डिवाइड कर लें तो कितना टाइम में आएगा, हम्म ट्वेल्व का टेबल अगर सेवन टाइम पढ़ते हैं हमको तो क्या मिलता है एट्टी फोर। इसका मतलब अपना आंसर क्या आने वाला है ट्वेल्व। ओके, यहाँ पे हम लोग लिख देंगे ना क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, क्यों, क्योंकि यहाँ पे हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई किए हुए हैं। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर सेकेंड को सॉल्व करेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकेंड को हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो टू बाई थ्री और इंटू में क्या है y minus five. Okay, तो जब हम टू का इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे y minus five के साथ तो ये क्या हो जाएगा two into y minus five. Okay, और डिवाइड बाय अपना क्या हो जाएगा थ्री। फिर इसी तरह से यहाँ भी होगा, वन से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे y minus two को, तो ये अपना y minus two, अगर वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो कोई चेंज नहीं होता है, और डेनोमिनेटर में क्या रह जाएगा फोर, ये हो गया नाइन बाई टू। चलिए अब हम अगला स्टेप में बढ़ लें, तो हम यहाँ पे एल सी एम ले लेंगे। ओके, तो एल सी एम ले लेते हैं किसका, थ्री और फोर का। तो थ्री और फोर का एल सी एम मेरा ट्वेल्व होता है। ओके, आप देख लीजिए ये थ्री से डिवाइड करते हैं तो वन, यहाँ फोर, और फिर हम फोर से डिवाइड कर लेंगे। ओके, तो ये क्या हो जाएगा मेरा three into four that is twelve. तो ट्वेल्व is the L C M. चलिए ट्वेल्व हमारा एल सी एम आ चुका है। अब थ्री से हम डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा अपना फोर, फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू और फोर, यहाँ देखिए फोर हो गया और टू यहाँ तो पहले से है तो आप रहने दीजिए, ये मेरा y minus five. चलिए नेक्स्ट स्टेप में हम देखें अगला बार फोर से डिवाइड करेंगे ट्वेल्व को तो थ्री, तो यहाँ पे हम थ्री पुट कर लें और यहाँ पे क्या है y minus two, और राइट साइड अभी कोई चेंज नहीं करना है, अभी रहने दीजिए। अब अगला स्टेप हम देखेंगे क्या होगा यहाँ पे, तो फोर और टू क्या हो गया एट, एट को y से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा अपना एट वाई। फिर से ध्यान दीजिए आप यहाँ पे टू और फोर को मल्टीप्लाई किया क्या हुआ एट, और फिर एट को y से मल्टीप्लाई किया जाएगा तो क्या होगा एट वाई। इसी तरह से एट और यहाँ पे फाइव से मल्टीप्लाई हुआ तो क्या होगा एट फाइव जा फोर्टी। ओके, इसके बाद यहाँ पे माइनस साइन है तो माइनस लीजिए और थ्री का y से मल्टीप्लाई कीजिए तो थ्री वाई। अब ये माइनस थ्री के लिए तो माइनस थ्री, माइनस टू से मल्टीप्लाई हुआ तो क्या हो जाएगा, ये देखिए माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, टू थ्री जा क्या होगा सिक्स। अब यहाँ पे हम डेनोमिनेटर में क्या है अपना ट्वेल्व, ट्वेल्व को नोट कर लेते हैं। राइट साइड अभी कोई चेंज नहीं करेंगे। अब आगे हम लोग बढ़ लेते हैं, देखिए क्या हो जाएगा अपना, ये अपना y है और ये y है तो एट वाई प्लस में थ्री वाई माइनस में, इसका मतलब हो गया फाइव वाई अपना आएगा। क्यों, एट में थ्री माइनस हुआ तो फाइव, ये प्लस में सिक्स और माइनस में फोर्टी, तो प्लस माइनस क्या होता है ना, हम लोग डिफरेंस लेते हैं दोनों का। जब भी दो नंबर डिफरेंट साइन हो तो हम क्या करेंगे, दोनों का डिफरेंस लेते हैं। तो यहाँ पे माइनस फोर्टी और प्लस सिक्स दोनों का डिफरेंस हो रहा है अपना थर्टी फोर। ओके, और डिफरेंस का साइन क्या आएगा, तो बड़ा अंक क्या है अपना, बड़ा डिजिट है फोर्टी, ये माइनस में, तो माइनस थर्टी फोर हम लोग यहाँ पे पुट कर लेंगे। ओके, देखिए माइनस थर्टी फोर ले लिए हैं और ये ट्वेल्व में right side nine by two. अब हम लोग यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का काम करेंगे, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए। तो अब देखिए ना, हम लोग यहाँ पे डिवाइड कर सकते हैं, टू वन जा टू और टू से डिवाइड करेंगे तो टू सिक्स जा ट्वेल्व। हाँ, हम लोग नीचे यहाँ पे डिवाइड कर सकते हैं। आइए, तो अगर हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर तो कोई चेंज नहीं होगा, ये वही हो जाएगा five y minus thirty four. और यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई हो रहा है, सिक्स का नाइन से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो क्या होगा नाइन सिक्स जा फिफ्टी फोर। चलिए यहाँ पे फाइव वाई हम यहाँ पे ट्रांसपोजिशन कर लेंगे, तो थर्टी फोर को राइट साइड ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा plus thirty four. Okay, plus thirty four. अब देखिए हम दोनों को ऐड कर लेते हैं, तो y equal to ये एट एट और ये एट, अब डिवाइड बाय क्या होगा अपना five. This is the answer. Question number third को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, देखिए ये ब्रैकेट दिया हुआ है, तो पहले हम लोग ब्रैकेट को तोड़ने का प्रयास करेंगे। तो ब्रैकेट कैसे टूटेगा, ब्रैकेट के बाहर जो नंबर दिया हुआ है उससे हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो पहले हमको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, थर्टीन को जेड से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये हो जाएगा मेरा थर्टीन जेड, और थर्टीन को फोर से मल्टीप्लाई कर लिए तो क्या हो गया fifty two. Okay, fifty two, और ये माइनस ये प्लस, तो मतलब माइनस हो गया। चलिए यहाँ पर भी हम सेम काम करेंगे, थ्री का जेड से किए तो थ्री जेड, और ये प्लस माइनस माइनस थ्री का फिर नाइन से किए तो थ्री नाइन जा क्या हो गया ट्वेंटी सेवन। ओके, माइनस और माइनस मल्टीप्लाई हो क्या होगा प्लस, फिर फाइव का जेड से कीजिए तो फाइव जेड होने वाला है, और माइनस प्लस माइनस फाइव का फिर आप कर लीजिए फोर से तो क्या होगा फाइव फोर जस्ट ट्वेंटी और प्लस माइनस माइनस होने वाला है। राइट साइड अभी कुछ नहीं करेंगे। आप गौर कीजिए जेड अपना कहाँ कहाँ पर है, तो जेड ये है और जेड ये है और ये जेड ये है। ओके, इसमें से देखिए थर्टीन जेड आपका क्या है प्लस में है और ये दोनों माइनस में है। ओके, ये भी आपका माइनस में है, ये भी आपका माइनस में है। जब सेम साइन रहता है तो दोनों को क्या करेंगे ना ऐड कर लेंगे, तो थ्री और फाइव ऐड होगा क्या हो जाएगा एट जेड, माइनस का साइन हम लोग पुट करेंगे। ओके, इसके बाद यहाँ पे देखिए ये मेरा फिफ्टी टू और ये मेरा आ, क्या है ट्वेंटी। ओके, ये ट्वेंटी मेरा माइनस में है और ये फिफ्टी टू मेरा माइनस में है और ये अपना प्लस में है, तो प्लस वाले को अभी रहने दीजिए। ओके, प्लस ट्वेंटी सेवन रहने दीजिए, ट्वेंटी और फिफ्टी टू को ऐड कर लीजिए, ये क्या हो जाएगा सेवेंटी टू।
दोनों में माइनस साइन है तो दोनों में यहाँ पे लोग माइनस साइन पुट करेंगे। अब ध्यान दीजिए क्या होगा अपना, यहाँ पर eight thirteen z minus eight z that is five z हमको यहाँ पे मिल रहा है प्लस में, क्योंकि बड़ा आपका प्लस में है। इसके बाद सेवेंटी टू और ये ट्वेंटी सेवन दोनों का डिफरेंस साइन है, तो ये देखिए सेवेंटी टू और ये ट्वेंटी सेवन, आप डिफरेंस ले लीजिए दोनों में, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए ये हो गया फाइव और यहाँ पे कैरी हम लोग कैरी कर लिए तो twelve minus seven equal to five हो गया, और यहाँ पे सिक्स बच गया, six minus two that is four, तो ये हो गया फोर्टी फाइव डिफरेंस। अब दोनों में बड़ा को बड़ा कौन है सेवेंटी टू, इसका क्या साइन है माइनस, तो हम लोग यहाँ पे माइनस पुट कर लेंगे और ये अपना जीरो। चलिए अब हम लोग ट्रांसपोजिशन का काम करेंगे, तो फाइव जेड फोर्टी फाइव को राइट साइड लेके जाएंगे तो ये प्लस में हो जाएगा, therefore z equal to क्या हो जाएगा, जेड is equal to हो जाएगा फोर्टी फाइव बाई फाइव, और फाइव का टेबल में कितना बार आता है फोर्टी फाइव, तो नाइन टाइम्स में, तो आंसर क्या हो गया नाइन। क्वेश्चन नंबर फोर हम लोग सॉल्व करेंगे। तो देखिए हम कैसे सॉल्व करेंगे, पहले हम लोग ब्रैकेट को हटाएंगे। ओके, जो हम ब्रैकेट देख रहे हैं ब्रैकेट को पहले हम हटाने का काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए x plus two है और यहाँ पे x plus three है और बीच में क्या है ब्रैकेट। तो हम पहले क्या करेंगे ना, x का पहले x से मल्टीप्लाई करेंगे फिर x का थ्री से करेंगे। आइए हम लोग कर लेते हैं। तो क्या अपना आएगा देखिए x का x से मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर, फिर x का थ्री से होगा तो क्या हो जाएगा ये थ्री एक्स। ओके, अब दूसरा बार हम क्या करेंगे, ये जो टू है टू का फिर x से करेंगे और फिर टू का कहाँ से करेंगे थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, तो मेरा ब्रैकेट हट जाएगा। तो टू का x से कीजिए तो क्या हो गया अपना टू एक्स, फिर टू और थ्री मल्टीप्लाई को क्या हो जाता है अपना सिक्स। ओके, चलिए नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ पे वही काम कर लेंगे। तो x का पहले x से कीजिए तो क्या हो जाता है एक्स स्क्वायर, फिर x का टू से कीजिए तो ये टू एक्स और यहाँ पे प्लस यहाँ पे minus that is minus. Okay, फिर थ्री का x से कीजिए तो क्या हो गया अपना थ्री एक्स और फिर यहाँ प्लस माइनस तो माइनस हो गया। थ्री का टू से कीजिए थ्री टू जा सिक्स और ये माइनस और माइनस मल्टीप्लाई होकर क्या हो गया प्लस। अब यहाँ पे देखिए ये टू एक्स है और एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर और ये माइनस प्लस माइनस, फिर टू एक्स का वन से होगा तो टू एक्स ही होगा और यहाँ ध्यान दीजिए प्लस माइनस क्या होगा माइनस, राइट साइड कोई चेंज नहीं। ओके, राइट साइड जो है वही रहेगा। चलिए अब हम अगला स्टेप में आ जाते हैं, इम्प्लाइज का साइन लेकर के। एक्स स्क्वायर कहाँ कहाँ है गौर कीजिए, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर और ये टू एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर आपस में ऐड होके क्या हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, और ये अपना टू एक्स स्क्वायर है इसको हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं टू एक्स स्क्वायर। चलिए अब एक्स कहाँ कहाँ पर है उसको मार्क कर लें, एक्स एक्स और फिर ये एक्स वाला टर्म है, ये भी एक्स वाला टर्म है, ये भी एक्स वाला टर्म है। ओके, तो आइए प्लस वाले को एक साथ पहले कर लेंगे। तो देखिए थ्री एक्स और टू एक्स फाइव एक्स हो गए और कहीं तो प्लस में नहीं है अपना, और प्लस में नहीं है, ये तो माइनस में है, ये भी माइनस में है, ये भी माइनस में है, तो ये क्या हो गया अपना फाइव एक्स प्लस में। चलिए माइनस एक्स वाले कहाँ कहाँ हैं, तो ये देखिए टू एक्स माइनस में है और टू एक्स माइनस में है और ये थ्री एक्स माइनस में है, तो two three five five two seven that is seven x अपना माइनस में हो गया। और फिर जिसमें वेरिएबल नहीं है यानी कांस्टेंट टर्म, तो ये हो गया अपना एक, यहाँ पे सिक्स है और कहीं है, ये अपना सिक्स यहाँ पर है और कहीं है नहीं है, तो ये सिक्स और ये सिक्स दोनों को ऐड कर लीजिए, क्यों दोनों के दोनों प्लस में है, तो ये हो गया ट्वेल्व। राइट साइड कोई चेंज नहीं होगा। अब देखिए ये प्लस में है और ये माइनस में है, जब प्लस माइनस हो और सेम नंबर हो तो उसका वैल्यू क्या होता है जीरो। अब यहाँ पे देखिए ये सेवन एक्स और ये फाइव एक्स, ये प्लस एक प्लस में दूसरा माइनस में, मतलब डिफरेंस लेंगे तो टू एक्स का डिफरेंस होगा, बड़ा क्या है माइनस, तो माइनस पुट कर लिए। फिर ये अपना क्या हो गया प्लस में ट्वेल्व। चलिए अब हम क्या करेंगे ना, ये हो गया मेरे पास minus two x plus twelve equal to zero. Transposition कर लेते हैं तो माइनस टू एक्स ट्वेल्व को राइट साइड ले जाएंगे तो माइनस ट्वेल्व। अब देखिए एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा मेरे पास minus twelve divide by minus two. अगर हम इसको डिवाइड करें तो टू का टेबल में सिक्स टाइम में आएगा और माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, that is six is the. तो क्वेश्चन नंबर फाइव में हम लोग क्या करेंगे ना, सिंपली क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे। अभी हम लोगों ने पहले क्वेश्चन सॉल्व किया है इस तरह का क्रॉस मल्टीप्लाई करने वाला। ओके, तो यहाँ पे हम नीचे वन पुट कर लेते हैं। अब वन पुट करने के बाद हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, आप ध्यान दीजिए, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कोई चेंज नहीं होगा। फोर से यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो four into three x plus six ऐसा हम लोग लिख लेंगे। अब देखिए ये हो जाता है मेरे पास टू एक्स और ये प्लस में फोर्टीन, और यहाँ पे फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों में मल्टीप्लीकेशन होगा, तो ये हो जाएगा मेरे पास ट्वेल्व एक्स और ये हो जाएगा मेरे पास ट्वेंटी फोर। नेक्स्ट स्टेप हम लोग क्या करते हैं ना, टू एक्स ट्वेल्व एक्स को हम लोग लेफ्ट साइड लेते हैं तो माइनस में ट्वेल्व एक्स हो रहा है, और ये ट्वेंटी फोर और फोर्टीन को राइट साइड लेते हैं यानी ट्रांसपोजिशन कर रहे हैं तो माइनस में फोर्टीन। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, दोनों अलग अलग साइन है तो डिफरेंस टेन एक्स का और बड़ा साइन माइनस में, बड़ा बड़ा नंबर जो है माइनस में तो माइनस ले लेंगे, और यहाँ पे twenty four minus fourteen that is ten हो गया, तो इसका मतलब x का वैल्यू क्या हो जाएगा ten mine ten divide by minus ten that is minus one is the answer. Question number six को हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए क्या है अपने पास, ये हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं ए को ए बाय वन, ओके, और ये हम लिखेंगे ए माइनस वन और डिवाइड बाय टू, ठीक है। अब यहाँ पे वन हो गया minus a by two divide by three, चलिए हम ट्रांसपोजिशन का काम कर लेंगे। तो ट्रांसपोजिशन हम किसको करेंगे, a by a minus two by three को लेफ्ट साइड ले लेंगे। तो यहाँ ए बाय वन, फिर देखिए a a minus one by two है अपना, और यहाँ पे इसको हम इधर ला रहे हैं तो ये प्लस में हो जाएगा a minus two by three. Okay, और राइट साइड अपना क्या बच गया, वन। चलिए अब हम एल सी एम ले लेंगे। तो एल सी एम अपना क्या आ रहा है गौर कीजिएगा, वन टू और थ्री है तो ये सिक्स एल सी एम आएगा। यहाँ पे वन से डिवाइड करेंगे सिक्स को सिक्स मिलेगा, सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स ये। फिर यहाँ पे देखिए टू से सिक्स को डिवाइड करेंगे थ्री, तो थ्री से यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस और ये ए माइनस वन। चलिए थ्री से हम डिवाइड करेंगे तो टू, तो टू से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये अपना a two into a minus two अपना होगा, और राइट साइड अभी कोई चेंज नहीं करना है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ लेते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हम लोग देखेंगे ना, ये होगा सिक्स एक्स। अब यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन होगा तो गौर कीजिए थ्री का ए से होगा और थ्री का वन से भी होगा, तो थ्री और ये अपना हो जाता है थ्री ए, और चूंकि थ्री माइनस में है तो माइनस, फिर माइनस माइनस प्लस, और थ्री और वन मल्टीप्लाई होकर थ्री। फिर देखिए टू और ये मल्टीप्लाई हो क्या हो जाता है अपना टू ए, और टू का टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर, और ये अपना माइनस प्लस माइनस। ओके, अब नीचे हम कोई चेंज नहीं, नीचे अभी वही रहेगा सिक्स, और राइट साइड भी कोई चेंज नहीं होगा। अब गौर कीजिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे टू ए अपना कहाँ कहाँ पर है, टू ए ए हुआ और ये थ्री ए हुआ और ये सिक्स ए हुआ। ओके, इसको एक साथ तो ध्यान दीजिए ये प्लस में है, ये प्लस में है, तो टू और सिक्स ये हो जाएगा हमारे पास एट ए, और ये माइनस में थ्री ए। चलिए अब ये थ्री आपका प्लस में है और फोर आपका माइनस में है, तो डिफरेंस है ना, डिफरेंस ले लीजिए, डिफरेंस लीजिए तो क्या आएगा अपना वन। ओके, और ये माइनस में बड़ा नंबर माइनस में है तो माइनस वन ले लीजिए। इसके बाद हम लोग यहाँ पे सिक्स और ये अपना वन। चलिए एक स्टेप हम आगे देखें, एट और ये थ्री दोनों ए है, eight a minus three a that is five a, और ये प्लस में आएगा, फिर माइनस में वन रहेगा अपना और सिक्स, और इसके नीचे हम वन के नीचे वन पुट कर ही सकते हैं। चलिए यहाँ पे हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो क्या होता है गौर कीजिए, वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो कोई चेंज नहीं, फाइव ए माइनस वन, और इधर सिक्स का वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कोई चेंज नहीं होगा। तो अपना फाइव ए इक्वल टू क्या हो गया सिक्स प्लस वन, चूँकि वन को राइट साइड लेंगे तो वन प्लस में हो जाएगा, चूँकि लेफ्ट साइड माइनस में है, तो इसका मतलब क्या हो गया a is equal to seven by five. Okay, question number seven में हम देख पा रहे हैं ना ब्रैकेट दिया हुआ है। ओके, तो पहले हम ब्रैकेट का काम करेंगे, अभी इधर हम एज it is रख लेंगे। ओके, तो ब्रैकेट के अंदर हम पहले काम कर लेते हैं। तो थ्री और फोर का एल सी एम क्या हो जाता है ट्वेल्व होता है। ओके, चलिए अब यहाँ पे थ्री और फोर का एल सी एम ट्वेल्व हो गया, थ्री से डिवाइड कीजिए ट्वेल्व को तो क्या मिलेगा फोर, फोर से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो दोनों के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो इलेवन को फोर से मल्टीप्लाई किए फोर्टी फोर और एक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा फोर एक्स। ओके, चलिए नेक्स्ट फोर से डिवाइड किए ट्वेल्व को थ्री, थ्री का वन से मल्टीप्लाई हुआ तो माइनस में थ्री। अब अभी राइट साइड कोई चेंज नहीं, right side as it is रहने दीजिए। ओके, आगे देखेंगे हम लोग क्या चेंज होना चाहिए। तो ये तो अपना एक्स बाई टू अभी रहेगा ही। ओके, चलिए यहाँ पर हम क्या करेंगे ना, ये थ्री है और ये अपना है फोर्टी फोर, दोनों का डिफरेंट साइन है तो हम यहाँ पे माइनस कर लेते हैं। That is हमको यहाँ मिलेगा फोर्टी वन और ये माइनस में अपना क्या है फोर एक्स और ये ट्वेल्व। चलिए अब मेरा ब्रैकेट क्या हो गया यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। हाँ, अब देखिए हम लोग यहाँ पे एक छोटा सा ब्रैकेट लगा लें, क्योंकि यहाँ सामने माइनस साइन है इसलिए, और ये थ्री एक्स यहाँ पे अभी कुछ चेंज नहीं करेंगे। चलिए नेक्स्ट स्टेप में हम क्या कर लेते हैं ना, इन दोनों का एल सी एम ले लेते हैं। तो एल सी एम अपना क्या हो जाएगा ट्वेल्व। चलिए सिक्स से डिवाइड कीजिए ट्वेल्व को तो टू आएगा, टू से मल्टीप्लाई कीजिए तो यहाँ पे टू एक्स और ये फोर, क्यों दोनों के साथ मल्टीप्लाई होगा टू से। ओके, फिर यहाँ पे माइनस है, ट्वेल्व का ट्वेल्व से डिवाइड कीजिए तो वन, वन से मल्टीप्लाई करेंगे कोई चेंज नहीं, ये माइनस है, इस माइनस से आप मल्टीप्लाई कीजिए तो यहाँ पे माइनस में फोर्टी वन और ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा, क्या हो जाएगा फोर एक्स। ओके, अब राइट साइड अपना क्या है three x minus fourteen divide by twelve. अब देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे ना, एक्स वाला टर्म कहाँ कहाँ पर है, ये अपना एक्स वाला टर्म है, इसको एक साथ रख लें तो ये टू एक्स और ये four x that is six x होने वाला है, और ये फोर्टी वन और ये फोर डिफरेंट साइन है तो माइनस कर लीजिए तो कितना हो जाएगा अपना थर्टी सेवन। ओके, तो थर्टी सेवन क्या चीज़ में माइनस में, और ये डिवाइड बाय ट्वेल्व। चलिए ये हो गया अपने पास three x divide three x minus fourteen divide by twelve. अब देखिए जब ये सिंपल फॉर्म में आ चुका है तो हम डिनोमिनेटर को नीचे से कैंसिल कर सकते हैं। अब मेरे पास क्या बच जाता है six x minus thirty seven equal to three x minus fourteen. देखिए हम x वाले टर्म को एक साथ ले लें तो सिक्स एक्स और ये माइनस में थ्री एक्स राइट साइड से लेफ्ट साइड आ गया है, माइनस में फोर्टीन, थर्टी सेवन को राइट साइड ले लीजिए तो ये हो जाएगा प्लस में थर्टी सेवन, और मैं यहीं पे कर लेता हूँ। ओके, चलिए तो अब देखिए क्या हो जाता है थ्री एक्स और ये सिक्स एक्स मेरे पास क्या आ जाएंगे थ्री एक्स। ओके, और क्यों, चूँकि दोनों का डिफरेंट साइन है। अब आगे यहाँ पे बात करेंगे थर्टी सेवन में अगर हम फोर्टीन को माइनस करेंगे तो that is twenty three अपना आ रहा है। ओके, ट्वेंटी थ्री, हाँ सेवन माइनस फोर थ्री और three minus one that is two, और ये प्लस में आएगा तो that is x का वैल्यू क्या आ जाएगा अपना, एक्स का वैल्यू आ जाएगा twenty three by three. Okay, ये लास्ट क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे, इसके बाद वीडियो को हम स्टॉप कर लेंगे। तो आइए हम लोग यहाँ पे पहले सॉल्व कर लें। तो इसमें अपना x है, इसमें x नहीं है और इसमें भी x नहीं है। तो हम क्या करेंगे ना, x वाला टर्म को एक जगह रखेंगे और जिसमें x नहीं है उसको हम एक साथ रखेंगे। तो वन को हम राइट साइड ले लेंगे तो ये प्लस में वन आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू बाय थ्री एक्स, और ये हम यहाँ पे एल सी एम लेंगे तो ट्वेल्व और वन का एल सी एम क्या हो जाएगा ट्वेल्व, और ट्वेल्व से डिवाइड किए तो वन आएगा, वन से वन को मल्टीप्लाई किए तो वन ही मिलेगा, प्लस है तो प्लस साइन, वन से ट्वेल्व को डिवाइड किए ट्वेल्व और ट्वेल्व को वन से मल्टीप्लाई किए that is twelve. Okay, तो ये क्या हो गया मेरे पास टू बाय थ्री एक्स। अब देखिए one plus twelve that is thirteen by twelve. चलिए हम यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्या हो जाएगा मेरे पास थ्री एक्स इंटू थर्टीन और ये हो गया ट्वेल्व इंटू टू। तो three x equal to thirteen that is thirteen three जा थर्टी नाइन एक्स और ये ट्वेंटी फोर। तो अपना क्या हो गया, गौर कीजिए मैं यहीं पे कर देता हूँ। हाँ, x equal to हो जाएगा मेरे पास twenty four by thirty nine. कोई कॉमन फैक्टर है, ये डिवाइड होगा, जी हाँ थ्री से डिवाइड होगा। तो देखिए ये थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और थ्री थर्टीन थ्री जा हो गया मेरा क्या, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन। तो अपना आंसर क्या आ गया एट बाय थर्टीन। ओके, ये अपना आंसर हो गया। ओके, तो इसके आगे के जो क्वेश्चंस हैं उसको मैं अगले वीडियो में दे दूंगा। तब तक के लिए धन्यवाद। I hope this video will helpful for you. So please like this video and share with others and do some comment. और हाँ, अगर मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे। Thanks for watching, have a glorious day ahead.